नमस्कार दोस्तों, ISMART STUDY के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सब ठीक होंगे। जैसा कि दोस्तों पिछले कल हमारा Himachal Pradesh High Court Process Server और क्लर्क की जो कट ऑफ है वो आई है, आपने देख ही लोगी, देख ही ली होगी। अगर आपका नंबर पड़ा है मेंस लिखने के लिए तो आपको कॉन्ग्रेचुलेशन। बाकी जिनका नंबर नहीं पड़ा वो गलतियां ढूंढे कि आपकी कहाँ गलती रह गई है, है ना। बाकी <clears throat> तो जिनका मेंस है वो मेंस की तैयारी करें, जितना हो सके वो ऐसे लिखें, किताबें उठाएं, किताबों में से लिखें, बस लिखने की ही प्रैक्टिस करो ज़्यादा कि टाइम में आपको ढाई सौ वर्ड लिखने हैं, आपको एक निश्चित समय दिया जाएगा, आपको क्या करना है, सारे वर्ड लिखने हैं। तो जैसा कि हमने, जैसे आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा, मेंस की पहली क्लास आप समझ सकते हैं हिमाचल प्रदेश में पर्यटन स्थल के बारे में हम थोड़ा सा देखेंगे। इसमें ज़्यादातर यही है दोस्तों कि आप किस तरह से लिखेंगे। मेरा ये थोड़ा सा प्रयास है कि आपको मैं एक दिशा दूं कि आप कैसे लिखें, है ना। तो कैसे लिखें, देखिए जैसे सबसे पहले यहाँ पर है कि एक ऐसी भूमि जिसे सभी लोग देखना चाहते हैं और एक बार देख लेने पर भले ही वह एक झलक क्यों ना हो, विशेष विश्व के सम्मिलित दृश्यों के बदले भी उस झलक का त्याग नहीं करेंगे। मार्क ट्वेन की इन पंक्तियाँ। तो आपको सबसे पहले अपने जो भी आपको लिखने को आएगा ऐसे या निबंध जिसे कहते हैं, जो भी आपको लिखने को आएगा दोस्तों, उसमें जो सबसे पहली पंक्ति होगी वो पंक्ति किसी महान व्यक्ति के वक्तव्य होंगे। <clears throat> जो किसी महान व्यक्ति ने, जैसे हिमाचल प्रदेश में पर्यटन स्थल के बारे में आया और पर्यटन के बारे में, पर्यटन के बारे में किसी महान व्यक्ति ने जो कुछ कहा होगा, आपको सबसे पहले वो, वो लाइन लिखनी है, उसी लाइन से आपको शुरुआत करनी है, कुछ भी हो। अगर आप एक अच्छा ऐसे लिखना चाहते हो तो आपको शुरुआत ऐसे ही करनी पड़ेगी, जैसे कि मैंने भी लिखा है यहाँ पे। फिर लिखा है कि मार्क ट्वेन की इन पंक्तियों के आधार पर अगर हम हिमाचल प्रदेश को पर्यटकों का स्वर्ग कहें तो इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। कहीं चांदी से झरने तो कहीं पहाड़ों से निकलती नदियाँ, कहीं बर्फ सी बिछी चादर तो कहीं आसमान को चूमते देवदार के पेड़ हिमाचल में आने वाले हर एक व्यक्ति के हृदय को मोह लेते हैं। प्रकृति ने मानव दिल खोलकर हिमाचल का श्रृंगार किया है। यहाँ के प्रमुख पर्यटन स्थल इस प्रकार से हैं। जैसे ये हमने सारी भूमिका लिख दी, ये हमने भूमिका लिख दी। भूमिका के बाद जो हमारा मेन है हिमाचल प्रदेश में पर्यटन स्थल, तो अब हम सीधे आए हैं कि अब जो इसका मुख्य है आत्मा, अब हम इसकी आत्मा को लिखने वाले हैं, आत्मा कह सकते हैं। इसके प्रमुख पर्यटन स्थल इस प्रकार से हैं। तो अब हमें पर्यटन स्थल लिखने की हिमाचल प्रदेश में कौन-कौन से पर्यटन स्थल हैं, थोड़े से जो जो मुझे लगा कि लिखने चाहिए वो मैंने लिख दिए हैं। बाकी आप अपने तरीके से अपनी सहजता के अनुसार इसमें ऐड कर सकते हैं और इसको रिमूव भी कर सकते हैं। जैसे कि रावी नदी के तट पर बसा हुआ चंबा, इसमें खिला हुआ एक कमल के पुष्प के समान है। चंबा में चौगान, राज संग्रहालय, चौमुंडा देवी का मंदिर, भरमौर, पांगी और खजियार प्रमुख दर्शनीय स्थल हैं।
कांगड़ा का अपना एक ऐतिहासिक परिचय रहा है। यहाँ की चित्रकारी, उसकी शैली और कांगड़ा घाटी का अपना एक अलौकिक सौंदर्य है। रावण द्वारा बैजनाथ में स्थापित शिव का मंदिर, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैदान, चाय के बागान, शोभा सिंह आर्ट गैलरी, चिंतपूर्णी, ज्वालाजी और ब्रजेश्वरी माता के मंदिर पर्यटकों को आकर्षित करने में अपनी भूमिका निभाते हैं। यहाँ पर दोस्तों <clears throat> आप कांगड़ा में जो बीड़ बिलिंग है पैराग्लाइडिंग के लिए आप उसे भी ऐड कर सकते हैं। आगे देखते हैं कि सिरमौर में स्थित रेणुका झील एक धार्मिक स्थल है। आप इसके बारे में थोड़ा सा लिख सकते हैं, जैसे कि अगर आपके पास समय बचता है और आपके पास कंटेंट नहीं है तो आप रेणुका झील के बारे में थोड़ा सा लिख सकते हो कि रेणुका जो है परशुराम जी की माता का नाम था। ये, ये मतलब ये आप अपने हिसाब से अपनी बुद्धि के अनुसार लिख सकते हैं। यहाँ की बर्फ़ से ढकी चोटियाँ अपना एक अलग, माफ़ कीजिएगा, यहाँ की बर्फ़ से ढकी हुई चोटियों का अपना ही अलग नज़ारा है। बिलासपुर की गोविंद सागर झील तथा कंदरौर में बना एशिया का सबसे ऊंचा पुल है जो पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। मंडी का तारा देवी मंदिर, सुकेता घाटी तथा बरोट भी पर्यटन को बढ़ाने में अपना योगदान देते हैं। कुल्लू और मनाली का अपना अलौकिक दृश्य है। यहाँ पर जो एक बार आ जाता है उसके हृदय में स्थान के छाप, इस स्थान की छाप जो है जीवन पर्यंत रहती है। वह चाहकर भी इन दृश्यों को भुला नहीं सकता। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला, जिसे पहाड़ों की रानी के नाम से भी संबोधित किया जाता है, दुनिया भर में प्रसिद्ध है। यहाँ का अपना ऐतिहासिक महत्व है। ब्रिटिश शासनकाल में बनी इमारतें इसकी शोभा को बढ़ाते हैं। शिमला में हमें प्रकृति का मनमोहक रूप देखने को मिलता है। <clears throat> तो ये तो हमने लिख दी जो इसकी आत्मा थी, जिस जो हमसे पूछा है कि हिमाचल के पर्यटन स्थल। आप इसमें और भी ऐड कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि इनमें से आपको कुछ नहीं लिखना तो आप उसको छोड़ सकते हैं और आप अपने हिसाब से इसको ऐड कर सकते हैं या पूरा ही आपको आप इसे अपग्रेड कर सकते हैं, है ना। जैसे कि आगे फिर हम देखते हैं कि पर्यटन के आर्थिक प्रभाव। जो दोस्तों पर्यटन है, है ना, पर्यटन लिख रहे हैं तो पर्यटन के जो आर्थिक प्रभाव है ये भी लिखना आवश्यक हो जाता है। आर्थिक प्रभाव की पर्यटन के जहाँ पर सकारात्मक प्रभाव होंगे वही इसके नकारात्मक प्रभाव भी होंगे। अगर आप अपनी सहजता के अनुसार, जैसे मैं बार बार कह रहा हूँ, कुछ चीज़ें इसमें रख सकते हैं और कुछ हटा सकते हैं। जैसे कि पहले हम सकारात्मक प्रभाव को देखेंगे। पर्यटन के जो सकारात्मक प्रभाव हैं वो क्या है? विदेशी विनिमय की प्राप्तियाँ। जब विदेशी आएंगे विदेशी मुद्रा प्राप्त होगी, विदेशी विनिमय प्राप्त होंगे, है ना। सरकार के राजस्व में योगदान मिलता है पर्यटन के द्वारा, रोजगार के नए अवसर सृजित होते हैं। बाकी नकारात्मक प्रभाव को देखें तो नकारात्मक प्रभाव में आपका है मुद्रास्फीति होती है, अवसर लागतें होती हैं और मौसमी लाभ ही इसमें होता है। मतलब मौसमी लाभ जैसे कि किसी विशेष समय के लिए पर्यटन, जैसे कि हिमाचल में मैक्सिमम टाइम हमारा जैसे बर्फ़ के समय ही रहता है कई जगहों पर, तो किसी विशेष समय के लिए ही है ना। तो आगे देखते हैं अगर आप आर्थिक प्रभाव लिखें ना लिखें दोस्तों, लेकिन ये दो चीज़ें आपको ज़रूर लिखनी है। जैसे हिमाचल प्रदेश में पर्यटन से संबंधित समस्याएं, क्या क्या समस्याएं हैं हिमाचल प्रदेश में पर्यटन से रिलेटेड, दो चार आपको लिख देनी है, दो चार फिर इसके समाधान लिख देने हैं, क्योंकि कितना ढाई सौ शब्द में ही लिखना ना आपको, ये तो ढाई सौ से भी ज़्यादा हो गया है। तो आगे देखते हैं हिमाचल प्रदेश में पर्यटन से संबंधित समस्याएं। तो पहला कि पर्यटकों की आवश्यकताओं को पूरा करने वाले पेशावरों, पेशेवरों का अभाव, क्योंकि पर्यटकों की यहाँ पर आवश्यकताएं ही पूरी नहीं हो रही है, जैसे कि टैक्सी, कुछ भी मान सकते हैं, जैसे उनकी आवश्यकताएं पूरी नहीं हो रही ढंग से। आगे देखते हैं कि पर्यटकों पर होने वाली हिंसा, आपने देखा होगा कि पर्यटकों के साथ जो है दुर्व्यवहार किया जा रहा है, किडनैपिंग मतलब कुछ अपराध वाले मुद्दे हमारे सामने आ रहे हैं, तो ये भी एक समस्या हो जाती है दोस्तों। आगे देखें तो पर्यावरण प्रदूषण, तो पर्यटक आते हैं तो पर्यावरण प्रदूषण, पर्यावरण प्रदूषण करते हैं। ये हमारी होगी तीन हमने लिख दी है पर्यावरण पर्यटन से संबंधित समस्याएं। आ, आगे देखते हैं, आगे आपको हेडिंग देनी है समाधान और आगे की राहें, या आगे की राह, माफ़ कीजिएगा, आगे की राह। क्या समाधान है इन समस्याओं से निपटने के लिए? जो हिमाचल प्रदेश में पर्यटन से संबंधित समस्या है उनसे निपटने के लिए हमारे पास क्या समाधान है? समाधान अगर हम दे देते हैं तो आगे की क्या राह है, तो कैसे हम ये कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं इन समस्याओं को। तो ये है कि हिमाचल के सभी जिलों में पर्यटन परिषदों के निर्माण की आवश्यकता है, बिल्कुल। हिमाचल को इको टूरिज्म को बढ़ावा देने की आवश्यकता है, बिल्कुल। सड़कों और अभिगम केंद्रों, एक्सेस पॉइंट का निर्माण करना, जैसे कई इलाकों में सड़कें नहीं होती हैं तो जो हमारे हैं टूरिस्ट वहाँ पर नहीं जा पाते, लेकिन वो वहाँ पर जाना चाहते हैं, ये भी एक समस्या है। जैसे आपने ये लिख दिया, सबसे लास्ट में आपको क्या लिखना है, ये तो ज़रूरी ही है निष्कर्ष। तो निष्कर्ष मैंने लिखा है, आ, हिमाचल प्रदेश का चप्पा चप्पा अपने अंदर कोई ना कोई आकर्षण लिए हुए है। सैलानी चाहे इसके किसी भी स्थान पर ही क्यों ना चले जाएं, उन्हें स्वर्ग का आनंद अवश्य ही प्राप्त होगा। यहाँ पर्यटन के माध्यम से रोजगार सृजन हेतु अपार संभावनाएं विद्यमान है और पर्यटन के ही माध्यम से भारत की सॉफ्ट पावर को बेहतर बनाने हेतु भारत को इस क्षेत्र की किसी भी संभावना को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। जो हमारी, अगर आप इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ते हैं तो दो प्रकार की पावर होती है, सॉफ्ट पावर और हार्ड पावर। ये जब इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ेंगे आप लोग, आप समझ जाएंगे। तो ये था थोड़ा सा दोस्तों, <clears throat> आई होप कि आपको समझ आया होगा। जैसा कि हमने लिखा था इस तरह से हमारा ये अगर पेज के देखें, सबसे पहले क्या लिखना है हमें, किसी महान व्यक्ति ने उस विषय के बारे में जो आप लिख रहे हैं उसके संबंध में क्या कहा है, क्या परिभाषा दी है, वो आपको लिखनी है। एक बार फिर से मैं बता रहा हूँ। उसके बाद आपको थोड़ी सी भूमिका के भूमिका के ऊपर आ जाना है। भूमिका को लिखने के बाद आपको जो आपको बताया गया है कि आपको क्या लिखना है, आपको उसके ऊपर फोकस करना है। वो फोकस करते हुए हमने यहाँ तक लिख दिया।
उसके बाद हमने हमने लिखा कि पर्यटन के क्या आर्थिक प्रभाव होते हैं। फिर किसी भी मुद्दे को अगर आप लिख रहे हैं तो सबसे पहले आपको क्या लिखना है, दो चीज़ें तो ज़रूर लिखनी है कि उससे संबंधित क्या समस्याएं हैं, क्या समस्याएं हैं। समस्याओं को लिखने के बाद हमें लिखना है कि आगे की राह क्या है, समाधान, उन समस्याओं का समाधान क्या है और आगे को हम पर्यटन को किस तरह से बढ़ा सकते हैं। उसके बाद आपको निष्कर्ष लिखना है। तो ये था हमारी आज की वीडियो। आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। बाकी आपसे गुजारिश है, हाथ जोड़कर आपसे प्रार्थना करता हूँ, गुजारिश करता हूँ कि आपको कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। बाकी अगर आपको मार्केटिंग कर लेता हूँ थोड़ी सी, उसके बाद आपसे थोड़ी सी बात करूँगा। नमस्कार दोस्तों, नहीं ये नहीं मार्केटिंग, मार्केटिंग मैं भूल जाता हूँ अक्सर। वैसे छोड़ो, जब भी मार्केटिंग में क्या रखा है दोस्तों, मार्केटिंग तो आप खुद ही कर देते हैं। तो मैं इतना ही कहूँगा कि अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो व्हाट्सएप डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया गया है, आप उसे ज्वाइन कीजिए। आपको जितने भी हम आगे डिस्कस करेंगे पीडीएफ प्रोवाइड करवाएंगे। ये जो दोस्तों आपको मैंने दिया है, लिखा है, ये थोड़ा सा मेल खाएगा आपको यूपीएससी का जो ऐसे का पेपर होता है ना, उससे आपको ये मेल खाएगा, क्योंकि मैंने वहीं से ये आ, वहीं से अपने जो है हमने अपनी सहजता के अनुसार मैंने कंटेंट निकाला है, उसको अपने अनुसार परिवर्तित किया है अपनी परिस्थितियों सुविधाओं के अनुसार, है ना। जैसे कि ये है कि भारत में पर्यटन था, तो भारत में पर्यटन की जो ये पहली लाइन है वो वहीं से है। मतलब आप टेंशन ना लो, आपको कंटेंट में कोई कमी नहीं मिलेगी, क्वालिटी में आपके साथ कोई भी समझौता, किसी भी प्रकार का कोई भी समझौता नहीं किया जाएगा। बस आप तैयारी रखो, जितना हो सके लिखो। बाकी हम दो चार दिनों में जितने, हाँ अगर हमारे चार पांच अगर टॉपिक कंप्लीट हो जाते हैं, चार पांच विषयों पर अगर हम निबंध आपको दे देते हैं, आप लिख लेते हैं, उसके बाद हम आपको क्या देंगे, क्वेश्चन देंगे कि आपको इसके ऊपर निबंध लिखना है। बाकी आप भरोसा रखिए, हम क्या करेंगे, जो भी हिंदी के विद्वान मेरे आस पड़ोस में है, आप क्या, आपने क्या करना है कि निबंध उस विषय पर लिखना है और उसका जो है पीडीएफ फाइल बनाकर मुझे व्हाट्सएप पर भेजनी है। मैं क्या करूँगा उसको, क्योंकि यहाँ पर भी यहाँ पे मात्राओं की गलती हो सकती है, आपको मात्राओं की गलती बिल्कुल नहीं करनी है। आप थोड़ा सा लिखिए लेकिन बिल्कुल सही लिखिए, थोड़ा सा लिखिए पर बिल्कुल सही लिखिए। आप, आप, आप क्या कर, आपने क्या करना है, जैसे मैं आपको क्वेश्चन दूंगा, प्रश्न दूंगा निबंध लिखने को, आपने लिखने हैं, व्हाट्सएप पे मुझे भेजने हैं, मैं चेक नहीं करूंगा, मैं आपका सिर्फ कंटेंट ही चेक करूंगा कि आपने कंटेंट किस तरह से लिखा है, आपने जो है प्रारूप किस तरह से लिखा है, किस तरह से आपने कंटेंट को डाला है, मैं वो चेक करूँगा। बाकी जो है आपकी मात्राओं को, जो मेरे अगल बगल में हिंदी के विद्वान हैं जिन्होंने पीएचडी की है हिंदी में, मैं उनके पास आपके जो है उनसे निवेदन करूँगा कि वो आपके चेक करें, वो आपकी मात्राओं को चेक करके आपके पास भेज देंगे। और बाकी जो भी ज़रूरी बात है कि अपने शब्दों का चयन इस प्रकार से कीजिए कि एग्जामिनर के ऊपर प्रभाव पड़े, क्योंकि एग्जामिनर आपसे व्यक्तिगत रूप से कभी नहीं मिला, उसे आपके बारे में पता नहीं है, तो आपकी लिखने की कला ही आपका प्रभाव एग्जामिनर पर डालेंगी। इसी कामना के साथ दोस्तों, अगर आपने वीडियो पूरा देखा होगा तो आप एक आपके अंदर एक ललक है, एक चाहत है कुछ करने की, तो उस उसी चाहत को हम पूरा करेंगे ISMART STUDY। तो इसी के साथ जय हिंद, जय भारत दोस्तों।